आपको आज की इस वीडियो में आपके कक्षा 10B क्लास के इंगलिस सब्जेट के मंथली टेस्ट के आपको आंसर इस वीडियो में प्रोवाइट कराने वाला हूं तो वीडियो को अंतक देखें बिल्कुल भी स्कीप ना करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको फिलिंदा विलेंग्स दे गए हैं दूसरे वाले कोचेंस में आपको फिलिंदा विलेंग्स दे गए हैं उसकर आपको जल्दी से इन सभी के अंसर बता देता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिलिंदा विलेंग् तो आपको इस तरीके से आंसर आपके जो कोच्चंस नंबर एक के फिलिंदभी लेंग से उनमे भर देना है उसके आपको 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 दोनों sentence आपके जो दिये थे उन दोनों के answer आपको मैंने provide करा दी है तो आपको इस तरीके से लिखना है आप चाहे तो वीडियो को post करके इसके skin sort भी ले सकते हैं अब हम चलते हैं आपके अगले questions नमबर 4 जिसमें आपको यहाँ पर एक notice तयार करना है आपको इस तरीके से एक center में आपको लिखना है government voice school भोपाल मतपरदे से आपको एक तरफ date डालना है उसके आपको बीच में notice लखना है उसके आपको इस तरीके से इसको लिखना है sentence बीच में उसके आपको इतना लिख देना है तो इसमें आप चाहें तो इसका जल्दी से skin sort ले सकते नहीं तो वीडियो को post करके भी आप लिख लीजिए इतना यहाँ पर आपको complete कर देना है उसकर आपका हो जाता है questions number fourth complete अब आपका आता है questions number fifth और साथी इस course के अंत में सबको दिया जाएगा certificate अभी जाए doubtnut पर है course खरीदें और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए पूरे भारत में काफी वड़ी अदाम पर और top quality course doubtnut पर मिलेगा डाउनलोड लिंक वीडियो के description में दी है तो इसरेंड में आपको बतारेता हूँ आपका जो questions number fifth है इसमें आपको later लिखना है तो इसका जो answer दिया गया है आपकी कक्षद 10B की book में ही दिया गया उसमें से आप आसानी से लिख सकते हैं तो इसरेंड में आपको कक्षद 10B की आपके जो English subject का मंतिली टेस्ट उन सभी के answer प्रोवाइट करा दी है तो उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया है वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें हो चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें जाहिन जावारत